तो यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन है f(x, जिसकी वैल्यू है x upon one minus cos of x minus two. अब क्वेश्चन में पूछ रहा है कि select the correct description of the one sided limits of f at x equals to two, यानी कि टू के आसपास ये जो वन साइडेड limits है, हमारी left hand limit और राइट हैंड लिमिट, हमें वो निकालनी है। अब इस क्वेश्चन को करने के काफ़ी तरीके हैं और मैं चाहता हूँ एक बार तुम वीडियो पॉज करके जो तरीका तुम्हारे दिमाग में आ रहा है उसे यूज़ करने की कोशिश करो और देखो कि कौन सा ऑप्शन तुम्हें सही लग रहा है। तो चलो इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अगर मैं राइट हैंड लिमिट निकालूं, यानी कि limit x approaching two plus f of x निकालूं, तो इसकी वैल्यू क्या होगी? अब इसका हमें graph तो पता नहीं है, तो एक काम करते हैं, टू के आसपास कुछ वैल्यूज इसमें डालते हैं और फिर देखते हैं हमारा आउटपुट क्या आ रहा है। अगर मैं एक टेबल बनाऊं x और f(x की, या मैंने एक टेबल बनाई, x की अगर मैं कुछ वैल्यूज डालूं जो टू के पास है राइट हैंड साइड से, तो जैसे मैंने ले ली, मान लेते हैं 2.1। अब अगर मुझे टू के और पास जाना है तो मैं एक और वैल्यू लेता हूँ 2.01। चलो पहले इन दोनों वैल्यूज़ पे देखते हैं कि मेरा आउटपुट क्या आ रहा है। तो अगर मैं 2.1 डालता हूँ f(x में, तो x की जगह मेरा हो जाएगा 2.1 divided by 1 minus cos of x minus two. तो 2.1 माइनस टू ये बराबर हो जाएगा मेरा 0.1, तो यानी कि ये लिखा हुआ है cos of 0.1। अब मुझे पता नहीं है कि 0.1 पे cos क्या होता है, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि ये 1 से छोटा होगा। अब क्योंकि हम इसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल सकते, चलो पहले देखते हैं 2.01 पे क्या हो रहा होगा। यही चीज़ अगर मैं 2.01 पे देखूं तो x की जगह मैं डालता हूं 2.01 divided by 1 minus cos of, अब यहाँ पर है 2.01 माइनस टू, तो 2.01 माइनस टू अगर मैं करता हूँ तो ये हो जाता है 0.01। ये पहले था 0.1, अब ये और छोटा होके हो गया है 0.01। अब मुझे कॉस तो इसका भी नहीं पता, लेकिन मैं इतना ज़रूर बोल सकता हूँ कि ये भी 1 से छोटा ही होगा। अगर हम इन दोनों को कंपेयर करने की कोशिश करें, मान लेते हैं हम cos x का graph बनाते हैं। मैंने यहाँ पर बनाया मेरा x axis और यहाँ पर मैं बनाता हूँ मेरा y axis, और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं ज़ीरो के काफ़ी पास हो जाऊँ। मैं काफ़ी जूम करके इसका graph बनाऊंगा ताकि मैं 0.1 और 0.01 मार्क कर पाऊँ। जैसे अगर ये मेरा 0.01 है तो यहाँ पर कहीं मेरा 0.1 होगा और कहीं बहुत दूर जाके मेरा पाई होगा या पाई बाय टू होगा। तो 0 पे इसकी वैल्यू होती है 1, जो कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू है, और उसके बाद इसकी वैल्यू घटनी शुरू करती है। लेकिन क्योंकि हमने बहुत जूम किया हुआ है तो इसकी वैल्यू बहुत धीरे धीरे घट रही है। वैसे ही यहाँ पर लेफ्ट साइड भी इसकी वैल्यू घटनी शुरू करती है और ये बहुत धीरे से घटती है, ये ऐसे घट रही है। अब अगर मैं देखूं तो cos of 0.01, 0.01 पे अगर मैं cos देखूं तो वो 1 के पास है, लेकिन 1 से थोड़ा सा छोटा है। ये वाली वैल्यू 1 से थोड़ी सी छोटी है।
अगर मैं कॉस ऑफ़ 0.1 देखूँ, वो यहाँ पर होगा, वो वैल्यू इन दोनों से छोटी है, लेकिन ये वैल्यू भी वन के काफ़ी पास है। तो ये भी वन के पास है, लेकिन ये भी वन से छोटी है। तो वैसे ही अगर मैं और पास जाऊँ टू के तो ये कॉस के अंदर वाली चीज़ मेरी और छोटी होती जाएगी। ये कॉस के अंदर वाली चीज़ मेरी ज़ीरो के और पास आती जाएगी और ये मेरा नंबर है, ये वन के और पास आता जाएगा। ये जो कॉस ऑफ़ 0.01 है, अगर इसकी जगह मैं 0.000001 कर दूँ तो ये वन के बहुत पास आ जाएगा। और जितना ये वन के पास जाएगा, उतना ही मेरा डिनोमिनेटर, ये लिखा हुआ है वन माइनस कॉस, उतना ही मेरा डिनोमिनेटर ज़ीरो के पास जाएगा। क्योंकि तुम वन में से एक ऐसा नंबर माइनस कर रहे हो जो वन के पास जाता जा रहा है। तो यहाँ से मुझे समझ में आ गया कि मेरा डिनोमिनेटर छोटा होता जा रहा है। मेरा जो डिनोमिनेटर है वो बहुत छोटा होता जा रहा है। और ध्यान रहे, उसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहेगी क्योंकि हम वन में से एक ऐसा नंबर माइनस कर रहे हैं जो वन से छोटा है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा प्लस साइन लगा देता हूँ, ये बताने के लिए कि मेरी जो वैल्यू है डिनोमिनेटर की, ये बहुत छोटी है और पॉजिटिव है। रही बात न्यूमरेटर की, तो ये टू के पास जाता जा रहा है। 2.1 है, फिर 2.01 है, फिर 2.00001 होगा। वैसे ही न्यूमरेटर मेरा 2 के पास जाता जाएगा। तो अगर मुझे इसकी लिमिट निकालनी हो तो मैं देख सकता हूँ कि अगर मैं 2 को एक बहुत छोटे पॉजिटिव नंबर से डिवाइड करूँ तो ये उसके बराबर होगी। तो 2 को अगर मैं बहुत छोटे पॉजिटिव नंबर से डिवाइड करूँगा तो ये बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा, यानी कि इसकी लिमिट मुझे infinity को अप्रोच होती हुई दिख रही है। तो मैं बोल सकता हूँ बिना इस कॉस की एग्जैक्ट वैल्यू निकाले कि इसकी लिमिट मेरी infinity को अप्रोच कर रही है। तो अगर मैं ऑप्शन देखूँ तो राइट हैंड लिमिट infinity को पहले दोनों ऑप्शन में अप्रोच कर रही है। अब मुझे निकालनी है इसकी left hand limit. तो उसके लिए मुझे जो x चाहिए होंगे वो 2 से छोटे चाहिए होंगे। अगर मैं इसको यहाँ से हटाऊं 2.1, 2.01 और उन पे मेरे फंक्शन की जो वैल्यूज़ आ रही हैं, अगर मैं उन्हें हटाऊं तो यहाँ पर मैं वैल्यूज़ डालूंगा। एक डालता हूँ, मान लेते हैं 1.9, फिर मैं डालता हूँ अगर मुझे 2 के और पास आना है 1.99, और फिर देखता हूँ इन पे आउटपुट क्या आ रहा है। 1.9 अगर मैं डालूँ तो ये आ जाएगा 1.9 divided by 1 minus cos of 1.9 minus two. 1.9 minus two अगर मैं करता हूँ तो ये हो जाएगा माइनस ज़ीरो पॉइंट वन, लेकिन cos of minus zero point one, यहाँ मैं लिखता हूँ माइनस ज़ीरो पॉइंट वन, लेकिन cos of minus zero point one तो cos of zero point one के बराबर होगा। हमें पता है कॉस हमारा इवन फंक्शन है, इसके राइट हैंड साइड जो हो रहा होता है, जैसे मान लेते हैं मेरा 0.1 यहाँ पर होगा माइनस में, तो इसके राइट हैंड साइड जो हो रहा होता है वही इसके लेफ्ट हैंड साइड हो रहा होता है। ये दोनों वैल्यूज बराबर हैं। अगली वैल्यू अगर मैं देखूं 1.99 पे, तो ये हो जाएगा 1.99 divided by 1 minus cos of minus zero point zero one. तुम चाहो तो निकाल सकते हो। 1.99 में से 2 माइनस करोगे तो ये आएगा माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, और माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन कहीं यहाँ पर होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, और इस पर भी मेरा जो कॉस है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन के बराबर होगा।
और अगर ये वैल्यूज़ बराबर हैं तो मैं लिख सकता हूँ कि यहाँ पर हो जाएगा cos of minus zero point one की जगह ये हो जाएगा cos of zero point one और ये cos of minus zero point zero one की जगह हो जाएगा cos of zero point zero one। यानी कि मेरा डिनोमिनेटर तो अभी भी वही है, मेरा डिनोमिनेटर तो बदला ही नहीं। अगर मैं इसकी left hand limit निकालूं, यानी कि limit x approaching to minus निकालूं, वो तो अभी भी एक छोटी सी पॉजिटिव वैल्यू ले रहा है। मेरा डिनोमिनेटर तो वैसा ही है, ये एक छोटी पॉजिटिव वैल्यू ले रहा है। और जो मेरा न्यूमरेटर है, ये अभी भी टू को अप्रोच कर रहा है। पहले टू को राइट साइड से कर रहा था, अब टू को लेफ्ट साइड से कर रहा है। तो जो मेरा न्यूमरेटर है, ये भी वही है। तो अगर डिनोमिनेटर भी वही है और न्यूमरेटर भी वही है तो इसकी लिमिट भी वही रहेगी। यानी कि जो इसकी left hand limit है, वो भी infinity हो जाएगी। तो यहाँ से मैं देख सकता हूँ कि इसकी left hand limit अगर infinity है, यानी कि पॉजिटिव infinity है तो वो ये हो जाएगी। यानी कि जो मेरा सही आंसर है, वो होना चाहिए पहला वाला, जिसमें मेरी दोनों limits पॉजिटिव infinity को अप्रोच कर रही हैं। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक दूसरा तरीका ये था कि हम देख सकते हैं कि cos of x minus two, अगर हम टू को अप्रोच कर रहे हैं तो cos मेरा जीरो को अप्रोच कर रहा होगा, इसके अंदर का एंगल, और cos zero के आसपास मुझे पता है वन से छोटा होता है, तो मैं बोल सकता हूँ कि ये वन से छोटी वैल्यू है। अब वन में से अगर तुम कोई वन से छोटी वैल्यू सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये जो वैल्यू आएगी, ये वैल्यू मेरी पॉजिटिव आएगी। रही बात न्यूमरेटर की, तो ये तो टू को अप्रोच कर रहा है, तो ये तो पॉजिटिव है ही। तो अगर न्यूमरेटर पॉजिटिव है और डिनोमिनेटर पॉजिटिव है तो तुम x को जितना ही टू के पास ले जाओ, हमारा आउटपुट हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो यानी कि मेरी जो राइट हैंड लिमिट है वो भी पॉजिटिव infinity होगी और जो मेरी left hand limit है वो भी पॉजिटिव infinity होगी।